बच्चो जैसे कि जब आप क्लास में आ रहे थे तो हम आपको ड्रेइंग सिखाए थी ड्रेइंग में अम्ब्रेला बनाए था आज हम क्या बनाएंगे फिस या के एन्वाल एक्जाम की वर्क है तो इसको बहुत ध्यांसर बड़ा सुंदर सुंदर से बनाएंगे मैं आपको इस मैं सिखा रही हूnt फिस कैसे बनाते हैं फिस बनाने के लिए आपको सिंपल क्या करना है मैं से बना यह को एज हाफ सरकर हल्क है संथ या यह वी बनाते हैं वी ऐससे आप वह बना लीजिए ठीक है यहां ऊपको ऐसे लिखोना ने ज्वार्टिब भूब बनानानी जैसे पत्टे बनाते ओफूलों के पत्टे बनाते ना फिर यह छोटा सब्सग्व करेंने इस इसकी आई होगे यह इसकी टीर फार होगे इदर हएं इसे ज़्वान से बनाएंगे सब बच्चे देखो और इसमें कलर भू ध्यान से बिरेंगे सुन्द असंदर कलर करेंगे जल्दी कोई नहीं करेंगा आराम से बनाइए हलकी पैंसिल से बनाना है पहले अच्छी से जब बन जाएगी फिर दुबारा से आपको क्या करना है इसमें फिर आपको आउटलाइन करनी है इसकी जब पहले लाइट बन जाएगी दिखा देना अपने घर में बढ़ो को या इससे भी मैच कर सकते जो आपको वर्क जाएगा उसे मैच कर लीजिए और वरना आप क्या करेंगे इसको सुंदर सा बना लेजिए अच्छे से बढ़ बढ़ लीजिए का सफाई से कलर आपको इससे भी बढ़ सकते हैं जो आपको अच्छा लगता है एक बार मैं फिर से आपको शीखा रही ह बता है ठीक है ठीचर थोड़ा सको पीछे छोड़ेने ऐसे पत्ते बनाते हैं जैसे आपको पत्ते मेना एसे बना। है ट्यक ऐसे करना फ्रियां आप यह वाली सेवघ देनी है इसको न भी बनता है शोड़ा Trump ऐसे लिप सुवाली सेवक्ते देना फिर आप इसोड़ी आए फिर यह आपका, अब सर्कल करके यह इसके face का portion हो जाएगा फिर यह इसके wings बन गए हैं और wings में क्या करना है आपको? Lying-T ऐसे और यहाँ पर क्या करना है इसके फिर इसके portion में क्या बनाने है? हाव, circle बिलकूर simple होगा बहुत अच्छे से और अराम से बन जाएगी वैसे तो आभी आपको जायता सभी बच्चों को यह आती भी है तो बड़े ध्यान से और सुन्दर सुन्दर बना लेना क्योंकि आप अपनी उसमें बनाते थे ना तो जल्दी मत करना कोई भी बच्चा अराम से बनाना और इसको अच्छे से सफाई से कलर करना है ठीक है जब आप एक जम स्कूल खुलेंगे आपके फैब में तो फैबर में जब आप स्कूल आओगे तो आपकी यह सरी सीजी चेक होंगी और सभी बच्चे वीडियो देखके उसे लाइक कर लिया करें लाइक करने से क्या होगा वो सारी व जिसे यह आपके पास सेव रहें और जब भी आपको जुरुत पढ़े आप अपने बच्ची को दिखा सकते हैं सब की देखो में ने कैसे समझायवा है क्योंकि एक्जाम टाइम में सारा वर्क वही आएगा एक्जाम में तो फिर आपको भी इजी पढ़ेगा कि आप मेंडम की ही समझायवे तरीके से बच्चों को सिखा दें थैंक यू एंड हैवे नाइस डेए